हेलो स्टूडेंज दिखिए आपको पता है कि फर्स्ट राउंड हो चुके हैं और इंडिया का भी और स्टेट्स के भी लगवर लगवर रिजल्ट आने लग गए तो भई अब नेक्स स्टेप क्या होगा बच्चों के लिए कैसे सीट को जॉइन करना है कैसे छोड़ना है कैसे अपग्रेड करना और कैसे अगर आपको कोई सीट नहीं मिलिए तो अब आपको क्या करना है कैसे रिफंड मिलेगा नहीं मिलेगा सारी चीज़े अपने डिसकस करेंगे इस वी सब्सक्राइब करें अगर तो कितना तक पड़ेगा आप अच्छी जगे जाएं सही रीजनेबल फीस में जाएं यह हमारा में उद्देश समझेंगे आगे बढ़ेंगे सबसे पहले मैं बात कर लेता हूं ऑल इंडिया की ठीक है सबकी बात करेंगे ऑल इंडिया के भी और हर स सबसे पहले बात कर रहा हूं भाई ऑल इंडिया में अगर अगर आपको सीट नहीं मिलिये इनको भी चाहे ऑल इंडिया हो चाहे कोई भी स्टेट और लेकिन उनको लग रहा है कि हमको आगे गॉर्मेंट कॉलेच मिल जाएगा या सीट मिल जाएगी उन्हें क्या करना है आगे बढ़ जाओ यह का अब बात आती है वह स्टूरेंस जिनको कोई College allot वा है, इनको भी कोई college allot हुआ है, allotted जो भी allotted है उनको क्या करना है भई जो college allot हुआ है आपको उसको उनोंने या तो लेना है चोड़ना है अगर छोड़ना है तो उसका process क्या होता है, बच्चे पूछते रहते हैं हमसे कोई process नहीं है आपको कॉलेज लीव कर देना है नहीं जाना है कोई कहीं कुछ भी बोलने की जरत नहीं है ऐसा भी हो रहा है कि AIQ में बच्चों को जो नहीं जा रहे हैं उनके पास वनको लेकिन अगर अलॉट हो ए यह सिट दो तरीके या तो सेट को ले लो एक या तो जोइन कर लो एज आ और ऐसलें कि पला या फिर लो आपको अप्ग्रेड करना या फिर का कर नहीं भई ह..? है अप्ग्रेड करना है। आप ग्रेड का क्या होता है साथ में करना है पोल के आना है आपकोम क कहा हो जो भी पोल देंगे जॉँअ है और अप Talk जो नुख लो नहीं इन ची बता तरह के ओप्प्शन offline में ऐसा कह रहे हैं कुछ डीम उनिवर्स्टी की आना पड़ेगा तब जाकर कि आपको अपग्रेडेशन मिलेगा वर्णा नहीं मिलेगा कुछ कह रहे हैं कि ठीक है आप अब मिट कर दीजिए हमको भेज दीजिए अपग्रेड आपका हो जाएगा ठीक है तुरों तरीके तो बाकी के गौर्वर्मेंट कॉलेजिस के बच्चे हैं जॉइन करिए वहाँ पर बोल किया यह अपग्रेडेशन का और अपग्रेड करने के लिए क्लिए करना है प्रेश चॉइस पिलिंग अप्रेश चॉइस फिलिंग अब मेरी जो नेक्स लाइन है वह बहुत इंपॉर्ट प्रेश चॉइस फिलिंग होगी नई चॉइस बनाएंगे आप अपने अकॉर्डिंग कैसे भी रख सकते हैं प्रिफर्ड यह करते हैं पिछले वीडियो में भी अपने बताया था प्रिफर्ड यह करना चीए अपग्रेडेशन में कि अपनी ऊपर वाली चॉइस को रखे ल आपको या तो कोई और उपर का बेटर कॉलेज मिल जाएगा या सेम कॉलेज वापस मिल जाएगा जो पहले बिला था यह होता है updation अप्रिशन लेने कि लिए जॉइन करना जरूरी होता है बिना जॉइन किये हुए अफ्ग्रेड नहीं कर सकते हैं तो AIQ की बात कंप्लीट हो गई next step क्या रहेगा आपको समझ में आ गया है AIQ ने अपना नया schedule भी बना दिया है राजस्तान में क्या है राजस्तान के अंदर अगर आपको एक बार में मैंने सब बता दिया जिनको सीट नहीं मिली उनको सेकेंड राउंड की चॉइस फिलिंग करने और कुछ निकरना सभी के लिए सेम है अगर राजस्तान में कोई college a lot हुआ है आ लॉट कॉलेज हुआ है अटार और टेखिए में कॉलेच estásraf कुछ नहीं करना है कहीं पर भी life hive और जा राजस्थान बहुत यह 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 यह李 us या। कहला ओप्शन मिलेंगा कई ओप्शन नी मिलेंगा कॉलेज मत जाओ जॉइन मत करो फ्री इपसिंट वी अपने अपने इदेब विक्रण भी मिल जाएगा गर लास्त तक और कोई का ओऩ नहीं मिला तो खाईएगा college मिला उस case में नए सिच्विशन होंगी वो बनेगी राजस्तान अलोटेड हो गया है नहीं जाना है मत जाइए जाना है लेना है तो दो जगेश है अगर government college मिला है राजस्तान में SMS medical college जाना है जैपुर आपको आपका प्राइविट कॉलज मिला या बीडिये स्कॉलेज मिला तो लाजस्तान का जो डेंटल कॉलेज गॉवर्में यह करना है तो दोनों केस में आपको जैपुर जाना है सारे डॉक्यूमें लेकर के डीडी कितने का होगा किस नाम से होगा SMS में आप पूछ सकते हैं फोन लगा करके आ वहां पहुंच करके जाहिए जॉइन करिए हो गया पकाम अगर आपको अप्ग्रेडेशन करवाना है अगेन अप्ग्रेडेशन के लिए बोलके आईए कि हमें अप्ग्रेड करवाना है और सेकंड राउंड की चॉइस फिलिंग कर ठीक है यूपी में अगर फर्स्ट राउंड में कोई कॉलेज मिला है कोई कॉलेज अलो टेड हुआ है तो अगर आप उसको लीव कर देते अले लिव कर देते तो क्या रहेगा गर्यूर ऐप को है और अगर आपको आफ़ को आगे पार्ट वापिस दो कि इस केस में अगर आप यूपी में लीव करते हैं कि रिफंड आपको नहीं मिलेगा जो पहले जमा करवाया था वो भी गया और नया वापिस जमा करवाना पड़ेगा अगर फॉस्ट राउन की सीट थोड़ी लेनिये सीट जाहिए आपके तो अलॉट्मेंट ले अगर अगर आपको अपग्रेडेशन करना है तो फुल फीज जमाकरवानिए अगर प्रचाब प्रचाब हुआ जंदे जहांतर आपको प्रचार्ज लेना लेना है तो केवल लेनःगा जियन प्राउर राख ये सांटर में और Серचेक AND राउंड की फ्रेश चॉइस फिलिंग करिए यह है यूपी का रूल ठीक है MP क्या कहता है भई MP मध्यप्रदेश के अंदर फॉस्ट राउंड का कॉलेज लेना जरूरी है यहां की तरह ठीक है फॉस्ट राउंड का कॉलेज अगर आप छोड़ते हैं तो आगे के राउंड में आप पार्ट नहीं ले सकते हैं भई यूपी की तरह ही है यहां पर फॉस्ट राउंड का कॉल से चेंज कर सकते यूपी में अप्ग्रेडेशन को री शफलिंग कहा जाता है चॉइस री शफलिंग अलग-अलग नाम हो सकते हैं बात वही है यूपी हो गया MP हो गया महरास्ट्र की बात हमने पहले ही कर ली थी एक अलग से वीडियो बना करके अगर कोई बच्चा महरास्ट करना है तो रिटेंशन फ़ॉर्म मत भटना अगर अप्ग्रीडेशन नहीं चाहिए वही कॉलिज लेना डिशन फ़र्व हाली बात जरूरी है अगर आपकोको आपको चाहिए नहीं चाहिए रिटेंशन मत भर ये ठीक है तो यह यह हो गया भई हो गया है इन्हीं की तरह रूल्स फॉलो होंगे जो राजस्थान में है तरह का रूल है यहां पर भी ठीक है इसके अलावा आपका 36 गड़ का रिजल्ट आने वाला है करनाटका में एक मॉक रिजल्ट आपको दे दिया है चौईस आप चेंज़स कर सकते हैं अगेन अपना मॉ सब्सक्राइब कर दिया है इसी तरह से उच्छराट ने रिक्लेयर कर दिया है आप लेकर के अपगरेशन कर सकते हैं वहां पर भी चाहें तो इसके अलावा आपका धारखंड ने भी अपने देख लिया होगा ठीख है तो सभी स्टेट्स लगबग लगब अपना जो कि रिजल्ट डेक्लायर कर चुकी है हर्यानन ने जो है रिजल्ट डेक्लायर कर दिया है वहाँ पर भी आप इसी तरह से या तो लीजिए चोड़िए या अप्ग्रेड करवाई यह तो भी आप चाहते हैं तो यह सब अब सब्सक्रायर अने वाले राउंड में होगा पॉस्ट राउंड अब सभी का लगभग कंप्लीट हो चुका है कुछ स्टेट्स में रिजल्ट आना अभी भी बाकी है यसे बंग बंगाल ने लेट इंस्टार्ट किया है तो सब जगे की चैण लगबग स्टार्ट होने यह हो चुकी है एगे सग्याए थोड़ा सा डेट को आगे शिफ्ट कर दिया कि ओल इंडिया ने शिफ्ट किया है तो एट इस पूड़ा बहुत अपनी देट को शिफ्ट करेंगे तो अपनी अपनी जो वेबसाईट लग लग स्टेट की और MCC की उसे चेक करते रहें क्योंकि उसी पर आपको सारी डीटेल मिलेगी आगे आपको किस तरह से चलना यह आपको बता दिया है हमारे जो नंबर मिलते हैं उन पर आप कॉल की बजाए WhatsApp किया करें दस से 6 बजे के बीच सुबह 10 से शाम 6 के बीच तो आपको reply proper मिल जाएगा फिल यह भी आप समझ यह दूसरी चीज यह मैंने पहले भी बोल दिया है सब्सक्राइब नहीं किया है ऐसे कॉलेज इस तरह के कई बातें इस कर जाओं हम कई information देंगे मिस कर जाओं private colleges अगर आपको चाहिए कैसा कॉलेज किस बजट में आपके बजट में सबसे बेस्ट कॉलेज क्या हमसे डिसकस कर सकते हैं अगेन वॉट्सअब के तुरू हम आपको एक बेस्ट बजट कॉलेज आपके लिए प्रोवाइड करवाएंगे तो बेस से बेस्ट काम अपने को करना है इस टाइम पर लेट नहीं होना है डिम्ट उनिवर्सटी भी तो कम बजट में आपसे हो स